नमस्कार फ्रेंड्स, आप सभी का एक बार फिर से एजुकेशनल चैनल में स्वागत है। और आज की वीडियो में हम आपके साथ डिस्कस कर रहे हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के ऊपर, जो कि हमारे चैनल के माध्यम से किसी विद्यार्थी ने मुझसे पूछा है। और मुझे लगता है इस क्वेश्चन का आंसर सभी को जानना चाहिए। और क्वेश्चन ये था कि अगर PG हम डिस्टेंस मोड से या ओपन यूनिवर्सिटी से करते हैं तो क्या NET के एग्ज़ाम में हमें बैठने दिया जाएगा और इन फ्यूचर क्या असिस्टेंट प्रोफेसर हम बन सकते हैं या कोई प्रॉब्लम होगा। तो देखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो अपना PG जो है open mode से कंप्लीट करते हैं, लेकिन रेगुलर मोड से अगर वो क्लासेस करते हैं तो बहुत सारे प्रॉब्लम जो होते हैं वो अपने टीचर से डिस्कस कर लेते हैं, समस्या का समाधान कर लेते हैं और उनको हर क्वेश्चन का आंसर मिल जाता है। लेकिन जब डिस्टेंस मोड से लोग करते हैं अपना PG तो उनके अंदर बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन होते हैं जिसका आंसर उनको नहीं मिल पाता है डायरेक्टली, तो वो किसी माध्यम से आंसर जानने की कोशिश करते हैं। तो हमारे चैनल के माध्यम से इसका आंसर आप सभी को मिलेगा, जो लोग PG कर चुके हैं डिस्टेंस मोड से या इन फ्यूचर करेंगे या कर रहे हैं। तो हम आपको बता दें कि ऐसा कहीं पे कहीं पे NET के एग्ज़ाम में नहीं, नियम कानून जो बताया गया उसमें नहीं कहा गया है कि जो लोग रेगुलर मोड से करेंगे वही इस एग्ज़ाम में बैठ सकते हैं, बिल्कुल नहीं। अगर आप डिस्टेंस मोड से अपना PG कंप्लीट किए हैं, आपका मार्क्स जनरल कैंडिडेट है 55 से ऊपर है, अगर आप रिजर्व कैटेगरी से हैं 50 से ऊपर आपका परसेंट है, ठीक है, तो आपको कोई नहीं रोक सकता, आप एग्ज़ाम में बैठ सकते हैं, आप एग्ज़ाम क्रैक कर सकते हैं, क्रैक करेंगे तो आगे आप असिस्टेंट प्रोफेसर बन सकते हैं, कोई आपको दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। तो आज का वीडियो काफ़ी हमें नहीं लगता है कि लंबा खींचना चाहिए, कोई इसमें ऐसी बातें नहीं है, बस इतना ही आपको समझना है कि हाँ, अगर आप डिस्टेंस मोड से कर रहे हैं, PG आप कंप्लीट कर चुके हैं, तो आप एग्ज़ाम दे सकते हैं NET का, UGC NET का एग्ज़ाम दे सकते हैं और आगे असिस्टेंट प्रोफेसर बन सकते हैं। ओके, तो चलिए आज की वीडियो में यहीं पे अपनी बातों को विराम देते हैं और आगे जब तक वीडियो नहीं लाते हैं तब तक के लिए thanks for watching educational channel और आपका दिन बहुत बहुत शुभ हो।